Hello friends, welcome to Swati's spicy table. तो आज स्वाति आपके साथ लेके आई है मैसूर पार्ट टू। आज हम आए हैं मैसूर Brindavan Garden. बहुत ज़्यादा बेहतरीन, बहुत ज़्यादा शानदार है ये garden. काफ़ी बड़ा garden है और काफ़ी ज़्यादा मेंटेन है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने प्यारे प्यारे फाउंटेन हैं और बहुत सारा वाटर्स है, बहुत सारे छोटे छोटे फॉल्स हैं। अंदर की साइड होटल भी बना हुआ है, ये है रॉयल ऑर्चिड होटल। आप इस होटल को बुक करके अंदर से ही Brindavan Garden का नज़ारा ले सकते हैं। हाफ garden बहुत ही अच्छे से यहाँ से दिखाई देता है। साथ के साथ यहाँ पे डैम भी बना हुआ है। मैं आपको बता देती हूँ दोस्तों कि ये जो garden है ये Kaveri River पे बना है और जो ये डैम है इसे हम का, Kaveri डैम ही कहते हैं। अभी ऊपर की साइड थोड़ा अंडर कंस्ट्रक्शन था, शायद कुछ वर्क चल रहा था तो मैं नहीं गई, मैंने वो चीज़ें कैप्चर नहीं करी ऊपर की साइड। डैम भी इस टाइम क्लोज था, ओपन नहीं था। और ये garden जितना दिन में खूबसूरत लग रहा है उससे ज़्यादा खूबसूरत ये रात में लगता है। रात में बहुत ज़्यादा लाइटिंग होती है, बहुत ज़्यादा कलरफुल लाइटिंग की वजह से इसकी जो खूबसूरती है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। यहाँ पर म्यूज़िकल शो होता है, Musical Fountain शो होता है जो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। बट मैंने ये सारी चीज़ें मिस कर दी है दोस्तों, क्योंकि मैं शाम के टाइम यहाँ आई थी और मेरे पास अभी इतना टाइम नहीं था कि मैं मतलब सारी चीज़ें घूम पाऊँ, मुझे निकलना था। तो मैंने यहाँ पे दिन में ही ये सारी चीज़ें शूट करी। और मुझे अच्छा लगता है कि मैं कहीं पे भी जाती हूँ, नई नई चीज़ें जब आप देखते हो, शूट करते हो और आपके साथ शेयर करना, ये सारी चीज़ें मुझे काफ़ी पसंद है। इससे क्या होता है ना कि आपको नॉलेज भी मिल जाती है कि कौन सी चीज़ कहाँ है, क्योंकि हम लोग जब तक किसी चीज़ को जाते नहीं, कैप्चर नहीं करते, आपको पता नहीं लगता कि वहाँ पर किस तरह से क्या-क्या चीज़ें हैं। आपको यहाँ पे खाने पीने के बाहर काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। जैसे ही एंट्री गेट है, इसकी एंट्री फीस ओनली फिफ्टी रुपीज़ है, बच्चों का थर्टी रुपीज़ है। ये garden सुबह नौ बजे से शाम के छः बजे तक ओपन होता है। उसके बाद आप यहाँ पे अंदर ही वेट करके लाइटिंग शो का मज़ा और फाउंट Musical Fountain का मज़ा ले सकते हैं। garden सच में बहुत ज़्यादा मेंटेन है, बहुत ज़्यादा क्लीन था, बहुत ज़्यादा अच्छा लगा मुझे ये। और Mysore मतलब काफ़ी प्यारी सिटी है, है तो बहुत स्मॉल सिटी पर बहुत ज़्यादा नीट एंड क्लीन सिटी है। बहुत ज़्यादा मुझे यहाँ आके मतलब अमेजिंग सी फीलिंग हुई। चारों तरफ एकदम इतनी हरियाली, ऊपर से बारिश का मौसम था, मतलब मज़ा ही आ गया था घूमने में। तो बस ये छोटी-छोटी चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर करी है, कैप्चर करी है। और जो ये डैम है इसमें भी रात में लाइटिंग होती है। हमारा जो इंडियन फ्लैग है उसकी लाइटिंग यहाँ पर प्रेजेंट की जाती है, जो हम शाम के टाइम देखते हैं, काफ़ी खूबसूरत लगती है। आगे मैं आपको इसी वीडियो में आपको कुछ पिक्चर्स दिखाऊंगी कि आप देखिएगा कि इमेजेस में ये लाइटिंग, ये garden कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और यहाँ पे आप अपनी फैमिली, अपने फ्रेंड्स या फिर कपल्स कुछ भी यहाँ पे लोग आ सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा क्राउड होता है, बट जिस टाइम मैं गई थी यहाँ पे इतना क्राउड नहीं था। इनफैक्ट शायद रात के टाइम यहाँ पे ज़्यादा क्राउड रहता है, क्योंकि लोग ज़्यादातर Musical Fountain और लाइटिंग शो देखने यहाँ आते हैं। तो इस टाइम ये garden थोड़ा खाली था, इसलिए मैं पीसफुली यहाँ पे घूम पाई, अच्छे से कैप्चर कर पाई हर चीज़ें। और आपको जगह जगह सिटिंग अरेंजमेंट मिल जाएंगे और यहाँ पे वॉशरूम भी बने हुए हैं अंदर, तो काफ़ी सारी अच्छी फैसिलिटीज़ यहाँ पे अवेलेबल है। हम मतलब यहाँ इजीली अपनी फैमिली, फ्रेंड्स या फिर बच्चों को लेके आ सकते हैं। बहुत ज़्यादा या कोई भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। यहाँ पे छोटी सी एक लेक बनाई है, यहाँ पे काफ़ी सारी फिशेज़ हैं, हमने उन्हें खाना भी खिलाया था। काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है, अलग-अलग फ्लावर्स हैं, अलग-अलग पेड़ हैं। आप देख सकते हैं garden रात में कितना खूबसूरत लग रहा है, इसलिए मैंने पिक्चर्स आपके साथ शेयर करी है दोस्तों। इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए लेके आऊँ तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फॉलो करें। Thank you so much, bye bye दोस्तों।